हेलो गाइस, आपका स्वागत है अगले वीडियो में। तो बात करते हैं AFC Asian Cup के बारे में। सो AFC Asian Cup में कल इंडिया का लास्ट एंड फाइनल मैच था and last and final match हो गया ये इंडिया वर्सेस सीरिया, और ये मैच इंडिया को जीतना था। ऑल्दो कुछ प्रीवियस रिजल्ट्स भी इंडिया के फेवर में थे, बट मतलब जो मैंने जैसे कल के वीडियो में बोला था कुछ कंडीशंस चाहिए था ताकि इंडिया नेक्स्ट राउंड के लिए क्वालिफाई करे, कुछ तो फेवर्स में थे इंडिया के, लेकिन ये मैच इंडिया ने हारा है वो भी वन जीरो से। इसी के साथ साथ Syria for the first time round of sixteen के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं, और उस साइड से भी लाइक इंडिया के ग्रुप से इंडिया को छोड़ के बाकी जो तीन लाइक जो, तो, जो तीन कंट्रीज है, ऑस्ट्रेलिया, उज्बेकिस्तान और सीरिया, तीनों ने ही राउंड ऑफ सिक्सटीन के लिए क्वालिफाई किया, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक बड़ा बात है। और इंडिया के लिए काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग एक टूर्नामेंट रहा और बहुत ही ज़्यादा ख़राब परफॉर्मेंस पूरे टूर्नामेंट में। पूरा टूर्नामेंट हम पकड़ ले, एक भी गोल नहीं किया इंडिया ने। और कल के मैच में भी हार्डली लाइक कोई चांस नहीं क्रिएट किया, प्रॉपर तो एक भी चांस नहीं क्रिएट किया इंडिया ने। आ, देखो शॉट्स लेना बट एक्चुअल में प्रॉपर चांस क्रिएट करने में बहुत डिफरेंस होता है, और कल वो डिफरेंस क्लियरली नज़र भी आ रहा था। प्लेयर्स के अंदर कोऑर्डिनेशन का कमी है, प्रॉपर स्ट्रैटेजी नहीं है, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग गेम। और ऐसा नहीं कि इस बार इंडिया को सपोर्ट नहीं मिला था, बट इस बार आप बोल सकते हो कि इंडिया को प्रिपरेशन टाइम काफ़ी कम मिला था इस टूर्नामेंट के लिए, और लाइक you know players भी काफ़ी इंजर्ड थे, तो साहल कल वापस आए लेकिन बहुत ज़्यादा इंपैक्टफुल परफॉर्मेंस था नहीं उनकी तरफ से। सो अगेन काफ़ी below average kind of game, और I think Syria काफ़ी वेल डिजर्व टीम है ये मैच जीतने के लिए, और ये, ये बोलने के लिए मैं बिल्कुल भी संकोच नहीं करूंगा क्योंकि यार अच्छा खेला उन्होंने। एक्चुअली में आप स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देख लो, सीरिया ने ही कंटिन्यूसली अटैक किया, गुरप्रीत ने कुछ काफ़ी अच्छे सेव्स किए, लेकिन जो गोल कंसीड किया है उसमें डिफेंसिव एरर था और वहाँ पे गोलकीपर कुछ काम नहीं कर सकता है। अटैक में अगेन हार्डली कुछ चांसेस क्रिएट हुआ था, बट हाँ काफ़ी डिसअपॉइंटिंग परफॉर्मेंस। इसके बाद direct FIFA world cup qualifier है, तो वहाँ पे भी क्या ऐसा ही परफॉर्मेंस रहेगा, क्या कोई इंप्रूवमेंट आएगा, तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम मिलेगा टीम को सेटल करने के लिए। फीफा वर्ल्ड कप क्वालिफायर के साथ साथ मतलब जो 2027 का जो AFC Asian Cup है उसका भी क्वालिफायर वो एक ही साथ होगा। सो, देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है वहाँ पे। एंड इस पूरे AFC Asian Cup tournament को लेकर, इंडिया का परफॉर्मेंस को लेकर आपके क्या ओपिनियंस है, आप कमेंट करके मुझे जरूर बताना। नेक्स्ट लोग बात करते हैं Kalinga Super Cup के बारे में। तो Kalinga Super Cup में आज मैच है East Bengal versus Jamshedpur FC semifinal one, और ये मैच है आज रात को साढ़े सात बजे, और काफी काफी एक टक्कर का मुकाबला होने वाला। East Bengal well prepared team, Jamshedpur ने जो पेस रिसेंटली पकड़ा है अंडर खालिद जमील, काबिल तारीफ। तो खालिद जमील अगर एक टीम को ट्रांसफॉर्म कर देते हैं तो वो टीम को लिटरली ट्रांसफॉर्म कर देते हैं। लाइक खराब से खराब टीम भी खालिद जमील के अंडर काफ़ी अच्छा खेल देता है, लेकिन अच्छा अच्छा टीम खालिद जमील के अंडर खराब खेलना स्टार्ट कर देता है। तो ये कॉम्प्लिकेटेड रेशियो, बट हाँ, खालिद जमील का वही अगर फिफ्टी फिफ्टी, जब उनका कोचिंग स्टाइल जिस टीम में फिट हो गया फिट हो गया, जिसमें नहीं हुआ बिल्कुल भी नहीं होगा। और ये मैच बहुत टक्कर का होने वाला है क्योंकि कार्लोस कुआद्रात भी कोई ऐसे हल्के में लेने वाले कोचेस नहीं है, और East Bengal का जो रिसेंट फॉर्म है, जो रिसेंट रिदम उन्होंने पकड़ा है वो भी कमाल का है। सो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि इस मैच का रिजल्ट फाइनली क्या होता है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं इंडिया वर्सेस Argentina मैच के बारे में, जो कि टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के लिए स्केड्यूल हुआ है। बट अभी तो इंडिया का जो परफॉर्मेंस है उसको देख के लग नहीं रहा है कि कुछ ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि सी बड़े मैचेस का फ़ायदा तभी होगा जब आपका जो ओवरऑल टीम का स्ट्रक्चर है वो भी थोड़ा सा कॉम्पैक्ट हो, थोड़ा सा सेटल्ड हो। फ़ायदा तब आपको नहीं मिलेगा अगर आपका टीम का परफॉर्मेंस इतना ज़्यादा बिलो एवरेज होगा। सो वो एक काफ़ी बड़ा फैक्टर है। बट ओवरऑल काफ़ी एक एक्सपेक्टेशन है इस मैच को लेकर। और इस मैच के लिए केरला गवर्नमेंट ने 10-20 करोड़ का नहीं बल्कि 100 करोड़ का बजट असाइन किया है। 40 करोड़ का एक नया स्टेडियम, ऊपर से टीम को लाने का, फिर पूरा एकोमोडेशन, फैसिलिटीज़ सब मिला के 100 करोड़ का बजट एलोकेट किया है for India versus Argentina match Kerala government ने। तो केरला गवर्नमेंट अपना जी जान लगा रहा है ताकि ये मैच जब हो कोई कमी ना आए, कोई कमी नज़र ना आए इस मैच में। सो, बहुत ही अच्छा लग रहा है देख के यार, एक पूरा अपना वो हंड्रेड परसेंट ट्राई कर रहे हैं। सो, देखते हैं कि ये मैच जब होता है तब क्या कंडीशन होता है Indian Football का, एंड इस मैच को लेकर आपके क्या थॉट्स है, आपके एक्सपेक्टेशन है, आप कमेंट करके मुझे जरूर बताना। नेक्स्ट लोग बात करते हैं East Bengal के बारे में। तो Nikhil Poojary के ऊपर बहुत सारे क्लब से इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन करंटली East Bengal रेस में लीड कर रहे हैं और East Bengal सबसे ज़्यादा क्लोज है Nikhil Poojary का साइनिंग कंप्लीट करने के लिए। अब Nikhil Poojary का अगर साइनिंग होता है तो वो एक कंप्लीट फुल डील होगा, लोन डील वोन डील नहीं होगा, पूरा डील होगा, एक परमानेंट मूव होने वाला है Nikhil Poojary का। और करंट सिचुएशन देख के लग रहा है कि यार हो जाएगा बहुत ही जल्दी, हम लोग को एक कंफर्मेशन देखने को मिल सकता है East Bengal की तरफ से या फिर हैदराबाद की तरफ से कि यार ये प्लेयर हम लोग को छोड़ के जा रहा है, तो ऐसा एक बिड, फेयरवेल बिड वो लोग कर सकते हैं वहाँ पे। But no doubt Nikhil Poojary East Bengal में आएंगे तो एक एडिशन जो सपोर्ट मिलेगा East Bengal के स्क्वाड स्क्वाड को वो कमाल का होगा। अब देखते हैं कि फाइनल Nikhil Poojary क्या East Bengal में आते हैं या नहीं, एंड अगर आते हैं तो उनका परफॉर्मेंस ओवरऑल कैसा रहता है बाकी के सीजन में और आने वाले सीजन में ऑफ कोर्स। नेक्स्ट हम बात करते हैं Real Madrid के बारे में। तो Real Madrid ने ऑफिशियली एडर मिलिटाओ का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो 2028 तक एक्सटेंड करवा लिया है, जो कि अगेन एक अच्छा बात है। Long term planning, Eder Militao अच्छे यंग, मतलब बहुत यंग भी नहीं है लेकिन फिर भी अच्छा खासा एज है उनका भी, वो आराम से खेल सकते हैं काफ़ी साल, और फिटनेस भी बहुत अच्छा है, फॉर्म बहुत अच्छा है, और Real Madrid को जो सपोर्ट प्रोवाइड किया एडर मिलिटाओ ने रिसेंट टाइम में वो काबिल तारीफ है। सो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि नेक्स्ट आने वाले सीजन में एडर मिलिटाओ का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। नेक्स्ट लोग बात करते हैं Barcelona के बारे में। तो Barcelona ने अभी के लिए डिसाइड किया है कि उनका मेन अभी टारगेट है दो लोन डील प्लेयर्स का एक परमानेंट डील में कन्वर्ट करना। सो जो दो लोन डील में प्लेयर्स है Barcelona के पास, जो कैंसेलो और जो फिलिक्स, तो जो कॉम्बिनेशन, सो इन दोनों का आ, पूरा परमानेंट डील करना चाहते हैं Barcelona करेंटली। तो इनका इस ट्रांसफर मार्केट में यही मेन टारगेट है और होना भी चाहिए। जो कैंसेलो जो फिलिक्स दोनों का ही परफॉर्मेंस Barcelona में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जब से वो आए हैं और काफ़ी इम्पैक्टफुल परफॉर्मेंस है। सो अगर इनको ये होल्ड कर पाते हैं तो ओवरऑल टीम के लिए अच्छा होगा, Barcelona के लिए भी वो एफ एफ पी मतलब जो फाइनेंशियल फेयर प्ले रूल के अंडर साइनिंग करना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। तो लोन डील को प्रॉपर परमानेंट डील में कन्वर्ट वो कर सकते हैं, बट नए बड़े प्लेयर का साइनिंग वो अभी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। उसके लिए उनको प्लेयर्स को या तो रिलीज करना होगा, या तो सेल करना होगा, या तो अपने जो बुक्स है उनको क्लियर दिखाना होगा। मुश्किल होगा। आप देखते हैं कि क्या फाइनली ये जो मूव है Barcelona का ये कंप्लीट हो पाता है या नहीं। सो गाइस, ये था आज का वीडियो। I hope आपको ये वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों बीच में, एंड अगर चैनल नए हो चैनल को subscribe करना भी मत भूलना, एंड बेल आइकन दबाना ताकि मैं जब अपलोड करूँ तो तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड।